आज हम देख लेते हैं टैरो से बारह राशियों के लिए क्या संदेश है डिवाइन का, क्या कार्ड्स बारह राशि वालों को संदेश देना चाहते हैं, क्या मैसेज करते हैं। सबसे पहले हम बारह कार्ड निकाल लेते हैं बारह राशियों के लिए। ये बारह कार्ड्स हम निकाल लेते हैं और उसके बाद हम सभी राशियों के संदेशों को आपको बताएंगे, कौन सी राशि के लिए क्या संदेश है। पहले मैं कार्ड निकाल लूँ, बारह कार्ड बारह राशियों के लिए निकाल लिए जाते हैं। ओके, अब हम देखते हैं प्रत्येक राशि के लिए टैरो ने क्या मैसेज दिया है। मेष राशि के लिए टू ऑफ कप्स, वृषभ के लिए पेज ऑफ वैंड्स, मिथुन के लिए एट ऑफ वैन, ये कर्क राशि के लिए, ये सिंह राशि के लिए, ये कन्या के लिए और ये तुला के लिए। तुला के बाद ये वृश्चिक राशि वालों के लिए, ये धनु राशि के लिए, ये मकर, कुंभ और ये मीन। बारह राशियों के लिए हमने बारह कार्ड्स निकाल लिए हैं। सबसे पहले हम ले लेते हैं टू ऑफ कप मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों के लिए tarotCards ने बहुत ही अच्छी एनर्जी बताई है। वैसे तो ये ड्यूअल एनर्जी है। यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि जो चीज़ें हैं वो मेष राशि वालों को खुद को संभालनी होगी। जो लेन देन कर रहे हैं, जो बातचीत कर रहे हैं, जो व्यापार के मामले में जो भी कार्य ये करना चाहते हैं, यहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों कप्स उनके हाथ में आ रहे हैं। एक आ रहा है, एक जा रहा है। तो उनको ये संभल के चलना है कि उनको क्या लेना है जो उनके लिए सही रहे। तो यहाँ कार्ड्स ने थोड़ा सा संभलना और थोड़ा समझदारी से काम करने का सलाह दिया है। वृषभ राशि वालों के लिए भी कार्ड्स ने काफ़ी अच्छी एनर्जी शो की है। उनके लिए अभी आ, सभी चीज़ें वैसे अच्छी हैं, नए अवसर आ रहे हैं, सजने संवरने का मौका मिल रहा है, अपनी खूबसूरती को निखारने का मौका मिल रहा है और कहीं बाहर जाने का या अपना थोड़ा सा कहते हैं ना शो ऑफ करने का थोड़ा मौका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मिथुन राशि वालों के लिए नए अवसर बन रहे हैं, नई खुशियाँ आ रही हैं, नया कोई रास्ता उनके लिए जो कि अच्छा रास्ता है वो खुलने वाला है। बात करें कर्क की, तो कर्क के लिए बहुत काम है, बहुत हार्डवर्क है। या तो उन्हें नए नए काम मिलने वाले हैं या वो जिस जगह काम करते हैं वहाँ उन पे काम का और बर्डन आने वाला है, उन्हें काफ़ी हार्डवर्क करना होगा। सिंह राशि वालों के लिए काफ़ी अच्छा है, वो एम्परर की एनर्जी में हैं और वहाँ पे उनको थोड़ा सा रूल करने वाली एनर्जी जो रहती है उस पोजीशन में है, तो बाकी बहुत सारी चीज़ें उनके हाथ में ही हैं, तो उन्हें संभल के देख के चलना होगा। कन्या राशि वालों को जाना नहीं है, ज़रा रुकिए। जो आपके पास चीज़ें हैं, फाइव ऑफ कप्स आपके पास हैं, भगवान ने चार पांच चीज़ें आपको दी हैं, कोई भी एक चीज़ को यूज़ करके उसका इस्तेमाल करके अपने जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करें, ना कि भागने की कोशिश करें। तुला राशि वालों को थोड़ा सा अपना पराक्रम दिखाने का, थोड़ा सा अपनी मेहनत को दिखाने की आवश्यकता है। आप अगर कोई काम कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं तो वो थोड़ा सा लोगों के सामने लेके आइए, अपने परिश्रम को दिखाइए। वृश्चिक राशि वालों को फीमेल एनर्जी काफ़ी अट्रैक्ट कर रही है और फीमेल एनर्जी उनको लीड भी कर रही है, इसलिए वृश्चिक राशि वालों को थोड़ा सा चालाकियों से और दूसरी तरीके की जो परेशानियां हैं उनसे बचने की आवश्यकता है, स्पेशली चालाक लोगों से। बात करें धनु राशि की, तो धनु राशि वालों को जो नेगेटिव ओरे ने घेर रखा है उससे बाहर आने की ज़रूरत है। मकर राशि वालों के लिए सेलिब्रेशन है, काफ़ी खुशियां हैं। कुंभ राशि वाले तो मैजिशियन की एनर्जी में हैं और कुंभ राशि वालों के हाथ में ही सब कुछ है, वो चाहे जो वैसा कर सकते हैं। मीन राशि वालों को जस्टिस मिलेगा, उनके लिए न्याय के दरवाजे खुल गए हैं। मीन राशि वालों को काफ़ी अच्छा टैरो ने एनर्जी शो किया है कि उनको न्याय मिलेगा। वो जिस भी क्षेत्र में काम कर रहे हैं, जहाँ भी वो अपने आप को रख रहे हैं, वहाँ उन्हें सफलता मिलेगी। डिवाइन की तरफ से उनको ब्लेसिंग्स हैं और उनको बहुत, उनके मतलब बोलते हैं ना, उनके कामों में जो पहले उनको निराशा मिल रही थी, वहाँ अब उन्हें न्याय मिलने वाला है, उनके लिए काफ़ी अच्छा है।